अल्लाह के नाम से जो सब पर बहुत मेहरबान है। माल की मोहब्बत। अगर आदमी के लिए एक वादी माल की हो तो दूसरी को तलाश करता है और दो हो तो तीसरी की तलाश करता है। आदमी के लिए एक जंगल खजूरों का हो तो दूसरे की तमन्ना करता है और दो हो तो तीसरे की, और इसी तरह तमन्नाएं करता रहता है। उसका पेट मिट्टी के सिवा कोई चीज़ नहीं भरती। हज़रत कअब रजी शून्य फरमाते हैं कि मैंने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह इरशाद फरमाते हुए सुना है कि हर उम्मत के लिए एक फ़ितना होता है जिसमें मुब्तला होकर वह फ़ितने में पड़ जाती है। मेरी उम्मत का फ़ितना माल है। बुखारी शरीफ की hadis में है, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि खुदा की कसम, मुझे तुम्हारे ऊपर फ़क़्र व फ़ाका का खौफ नहीं है, बल्कि इसका खौफ है कि तुम पर दुनिया की वुसअत हो जाए जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर हो चुकी है, फिर तुम्हारा उसमें दिल लगने लगे जैसा कि उनका लगने लगा था, बस ये चीज़ तुम्हें भा हलाक न कर दे जैसा कि पहली उम्मतों को कर चुकी है। माल का किस पर खर्च करना सवाब है? हज़रत अक़दस शाह अब्दुल अज़ीज़ साहब कुद्दस सिरहु फरमाते हैं कि माल का खर्च करना सात तरह से इबादत है। एक, ज़कात, जिसमें उशर भी दाखिल है। दो, सदका ए फ़ित्र। तीन, नफ्ल खैरात, जिसमें मेहमानी भी दाखिल है और कर्जदारों की इआनत भी। चार, वक्फ़ मसाजिद, सराय, पुल व राह बनाना। पाँच, हज, फ़र्ज़ हो या नफ्ल या किसी दूसरे की हज में मदद हो, तोशा से या सवारी से। छः, जिहाद में खर्च करना कि एक दिरम उसमें सात सौ दिरम के बराबर है। सात, जिनके इखराजात अपने ज़िम्मे हैं उनको अदा करना, जैसा कि बीवी का और छोटी औलाद का खर्च है और अपनी वुसअत के बाद मोहताज रिश्तेदारों का खर्च वगैरह। माल की आफतें और नुकसान। अव्वल यह है कि नाजायज़ तरीके से कमाया जाता है। किसी अर्ज़ किया कि अगर जायज़ तरीके से हासिल हो तो आपने फरमाया कि बेजगह खर्च होता है। किसी ने अर्ज़ किया कि अगर अपने महल ही पर खर्च किया जाए तो आपने फरमाया कि उसकी इस्लाह का फ़िक्र अल्लाह जल्ल शानुहु से तो मशगूल ही कर देगा और ये ला इलाज बीमारी है कि सारी इबादत का लुब्बे लुबाब और मग्न अल्लाह जल्ल शानुहु का ज़िक्र व फ़िक्र है और उसके लिए फ़ारिग दिल की ज़रूरत है और साहिब जायदाद शख्स दिन भर रात भर काश्तकारों के झगड़ों की सोच में रहता है, उनसे वसूली के हिसाब किताब में रहता है। इसी तरह ताजिर का हाल है कि अगर शिरकत में तिजारत हो तो शरीकों की हरकतें हर वक्त की एक मुस्तकिल मुसीबत और मुस्तकिल मशगला है और जहाँ तिजारत हो तो नफ़े के बढ़ने का फ़िक्र हर वक्त, अपनी मेहनत में कोताही का ख्याल, तिजारत में नुकसान का फ़िक्र ऐसे उमूर हैं जो हर वक्त मुसल्लत रहते हैं। मशागिल के एतबार से सबसे कम वह ख़जाना है जो नकद की सूरत में अपने पास हो, लेकिन उसकी हिफाजत और इज़ात ज़ाया होने का अंदेशा, चोरों का फ़िक्र और उसके खर्च करने के मसारिफ़ का फ़िक्र और जिन लोगों की निगाहें उसकी तरफ लगी रहती हैं उनका ख्याल, ऐसे तफक्कुरात हैं कि जिनकी कोई इंतहा नहीं है और यही वे सब दुन्यवी मज़र्रात हैं जो माल के साथ लगी रहती हैं और जिसके पास बदरे ज़रूरत हो वह इन सब फ़िक्रों से फ़ारिग है। अल्लाह हम सबकी इस माल के फ़ितने से हिफाजत फ़रमाए, आमीन।